नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज उनतीस अगस्त दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। भजनलाल सरकार की कैबिनेट में कर्मचारियों से जुड़े कई फैसले किए गए। सरकार ने कर्मचारियों की डेथ ग्रेजुएटी 20 लाख से बढ़ाकर 25 लाख कर दी। जिला न्यायालय में काम करने वाले लिपिक वर्ग, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी और ड्राइवर्स को भी पदोन्नति देने के लिए कैबिनेट ने मंजूरी दी है। डिप्टी सीएम प्रेमचंद बैरवा ने बताया कि राज्य कर्मचारियों को अब बड़ी फैमिली पेंशन मिलेगी। सेवाकाल में कर्मचारी की मृत्यु पर परिजनों को 10 साल तक बड़ी दर से फैमिली पेंशन मिलेगी। आरजीएचएस में चिकित्सा सुविधा के लिए माता-पिता या सास ससुर में किसी भी एक को जोड़ने का विकल्प मिलेगा, बशर्ते ये कार्मिक के साथ निवास करते हों। बैठक में शिक्षा और मेडिकल विभाग के लिए ट्रांसफर पॉलिसी के प्रारूप का प्रेजेंटेशन दिया गया। प्रदेश में बिजली उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने अडानी रिन्यूएबल एनर्जी सहित चार कंपनियों को प्रदेश के अलग-अलग जिलों में जमीन आवंटन करने का निर्णय लिया है। सिरोही जिला सेशन न्यायाधीश सिरोही रूपा गुप्ता ने दहेज हत्या के दोषी को सात साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही दोषी पर पंद्रह हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। लोक अभियोजक लक्ष्मण सिंह बाला ने बताया कि 8 मई 2020 को परिवादी गोपाराम ने पालड़ी एम थाने में दी रिपोर्ट में बताया कि उसकी बहन इंदा की शादी तीन साल पहले वागाराम निवासी वाण के साथ हुई थी। ईदा का पति वागाराम शराब पीकर ईदा के साथ मारपीट करता था और दहेज की मांग करता था। वागाराम उसकी बहन ईदा के साथ सगालिया गांव में खेती करता था। सात मई 2020 को नशे में वागाराम ने उसकी बहन से मारपीट कर हत्या कर दी। पुलिस ने मामले में आरोपी को गिरफ्तार कर कोर्ट में चालान पेश किया। बीजेपी प्रदेश प्रभारी राधा मोहन दास अग्रवाल को सचिन पायलट ने नाम लिए बिना विरोधियों का सम्मान करने की नसीहत देते हुए तंज कसा। पायलट ने कहा, राजस्थान तो अतिथि देवो भव की भूमि है, जो भी आया है उसका स्वागत है। यहाँ मोहब्बत का इतिहास रहा है। वाणी में विनम्रता रखनी चाहिए, लोगों को सम्मान पूर्वक संबोधित करना चाहिए। जहां तक राजनीति की बात आ रही है तो उपचुनाव आने वाले हैं, वह मुकाबला हो जाएगा, सब सामने आ जाएगा। पायलट ने कहा, राजनीति में हमारे विरोधी भी हो सकते हैं, विरोध विचार और सोच का हो सकता है, काम करने के तरीके का हो सकता है, उस पर चर्चा हो, संवाद हो। हमारी बिरादरी के लोग समझते हैं, हमने बड़े से बड़े विरोधी का भी विरोध किया है और डटकर विरोध किया है, लेकिन संयम से किया है। जयपुर में पायलट जिले के जमवारामगढ़ के आंधी में सामाजिक कार्यक्रम में बोल रहे थे।
राजस्थान में पश्चिमी हिस्से को छोड़कर शेष जगहों पर मानसून कमजोर हो गया। जयपुर, भरतपुर, सीकर, चूरू, कोटा, अजमेर, जोधपुर समेत कई जिलों में धूप निकली। मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि राजस्थान में एक सितंबर तक कुछ स्थानों पर हल्की बारिश हो सकती है। दो सितंबर से मानसून फिर से एक्टिव होने और तेज बारिश का नया सेशन फिर से आने की संभावना है। राजस्थान में अब तक सामान्य से बावन फीसदी ज़्यादा बरसात हो चुकी है। प्रदेश में एक जून से 28 अगस्त तक तीन सौ इकसठ पॉइंट तीन एम एम औसत बारिश होती है, जबकि इस सीजन में अब तक कुल पाँच सौ उनचास पॉइंट नौ एम एम बरसात हो चुकी है। बंगाल की खाड़ी में बना एक नया सिस्टम बन रहा है, जिसके वेस्ट दिशा की तरफ आगे बढ़ रहा है। इस सिस्टम का राजस्थान में दो सितंबर से असर देखने को मिल सकता है। पूर्वी राजस्थान के कोटा, उदयपुर, भरतपुर, जयपुर और अजमेर संभाग के जिलों में दो सितंबर से तेज बारिश का दौर शुरू हो सकता है। भगवान के घर देर है पर अंधेर नहीं, यह कहावत तब चरितार्थ हुई जब चौदह महीने पहले अपहरण किए गए ग्यारह माह के कान्हा को फिर मां की गोद मिल गई। कान्हा अब पच्चीस महीने का है, इसलिए मां एक बारगी तो उसे पहचान ही नहीं पाई। वाटिका से अपहृत ग्यारह महीने के कुक्कू उर्फ कान्हा को जयपुर पुलिस ने जन्माष्टमी पर अलीगढ़ से बरामद कर लिया। अगवा करने वाला यूपी पुलिस का सिपाही तनुज चाहर है। तनुज कान्हा के परिवार का परिचित था, कोई पहचान ना पाए इसलिए बच्चे को कृष्ण और खुद साधु वन मथुरा वृंदावन में घूमता था। जयपुर पुलिस के जवान भी साधु बनकर मथुरा वृंदावन में बच्चे को तलाशते रहे। बाईस अगस्त को पुलिस के पास कान्हा और तनुज को लेकर कॉल आया। लोकेशन ट्रेस कर पुलिस ने स्थानीय पुलिस की सहायता से सात किलोमीटर पैदल पीछा कर आरोपी को पकड़ लिया। तनुज आगरा का है, वह यूपी पुलिस का निलंबित कांस्टेबल है। गौरतलब है कि सांगानेर में वाटिका निवासी पूनम ने ग्यारह माह के बच्चे कान्हा के अपहरण की रिपोर्ट चौदह जून दो हज़ार तेईस को दर्ज करवाई थी। हरियाणा कांग्रेस में सांसदों को विधानसभा चुनाव में न उतारने के फैसले के बाद घमासान मच गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सिरसा से सांसद कुमारी सैलजा के कहा कि सोशल मीडिया पर चलाया जा रहा दीपक बाबरिया का बयान अधूरा है। उन्होंने कहा है कि कोई सांसद चुनाव नहीं लड़ेगा, लेकिन यदि कोई लड़ना चाहता है तो हाईकमान से अनुमति ले। मैं कांग्रेस की अनुशासित सिपाही हूँ। हाईकमान के आदेश पर ही मैंने लोकसभा चुनाव लड़ा था और अब हाईकमान की अनुमति से विधानसभा चुनाव भी जरूर लड़ूंगी। हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनाने के लिए मजबूत होकर जनता के हक के लिए लड़ाई लड़ूंगी। वहीं राज्यसभा सांसद रणदीप सुरजेवाला का कहना है कि वह पहले ही कह चुके हैं कि हाईकमान जो तय करेगा उसके अनुसार फैसला लेंगे। दरअसल बीते कल कांग्रेस प्रभारी दीपक बाबरिया ने कहा था कि कांग्रेस ने सैद्धांतिक फैसला लिया है कि किसी भी लोकसभा व राज्यसभा सांसद को विधानसभा चुनाव का टिकट नहीं दिया जाएगा।
राजधानी जयपुर के बनी पार्क थाने में एक युवक ने अपने ही दोस्त के खिलाफ ब्लैकमेलिंग का मामला दर्ज करवाया है। बनी पार्क थाना सीआई महेश शर्मा ने बताया कि हाथी बाबू मार्ग बनी पार्क के रहने वाले एक युवक ने दी रिपोर्ट में बताया कि 1 अगस्त को वह अपने दोस्त राहुल के साथ माउंट आबू गया था। वहां पर दोनों दोस्त एक गेस्ट हाउस में रुके थे। उस दौरान पीड़ित युवक नहा रहा था तो राहुल ने उसका नग्न वीडियो बना लिया। दो दिन बाद पीड़ित युवक घर पहुंचा, जिसके बाद राहुल ने उसे WhatsApp पर उसका वीडियो भेजकर रुपए मांगे। रुपए नहीं देने पर वीडियो सोशल मीडिया पर डालने की धमकी दी। घबराकर पीड़ित ने उसे 1 लाख रुपए दे दिए। 22 अगस्त को आरोपी ने दोबारा से वीडियो भेजकर और पैसे की डिमांड की। परेशान पीड़ित थाने पहुंचा और मामला दर्ज करवाया। जयपुर के कोटपुतली में 25 बच्चों से भरी निजी स्कूल की बस पलट गई। बच्चों की चीख पुकार सुनकर आसपास के खेतों में काम कर रहे ग्रामीण दौड़कर उन्हें बचाने आए। ग्रामीणों ने बस में चढ़कर बच्चों को बाहर निकालना शुरू किया। एक घंटे में सभी बच्चों को रेस्क्यू कर लिया। मामला कोटपुतली बहरोड जिले के कोटपुतली क्षेत्र के चांदोली गांव का है। परागपुरा थाने के एएसआई सुरेंद्र सिंह ने बताया कि बस पलटने की सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे, तब तक ग्रामीणों ने सभी बच्चों को सुरक्षित बाहर निकालकर घर भेज दिया था। ग्रामीणों का कहना है कि प्रशासन की लापरवाही के कारण यह हादसा हुआ है, क्योंकि टसकौला, दूधावाली, चांदोली समेत कई गांवों के लिए आवागमन का यह एकमात्र रास्ता है। यह रोड पूरी क्षतिग्रस्त हो चुकी है। राजस्थान के अलग अलग शहरों से निकलने वाले स्टेट हाईवे पर बने टोल बूथ पर अब फास्टैग के रुपए कटेंगे। इस साल के अंत तक पूरे प्रदेश में ये व्यवस्था लागू हो जाएगी। इसके साथ ही टोल पॉलिसी में भी बदलाव किया है। दरअसल डिप्टी सीएम और सार्वजनिक निर्माण विभाग मंत्री दिया कुमारी की अध्यक्षता में Rajasthan state road development corporation की बैठक हुई। इसमें टोल पॉलिसी और फास्टैग के नियमों को सख्ती से लागू करने के निर्देश दिए। साथ ही एक्सप्रेस हाईवे की तर्ज पर स्टेट हाईवे पर फैसिलिटी और कैफेटेरिया डेवलप करने के लिए जमीन चिन्हित करने के लिए कहा है। आरएसआरडीसी अधिकारियों के मुताबिक वर्तमान में छियासी फीसदी बूथों पर फास्टैग सिस्टम तो लग चुका है, लेकिन उसमें से पचास फीसदी पर भी ऑपरेशनल नहीं है। अलवर के राजगढ़ थाना क्षेत्र निवासी एक महिला ने अपने रिश्तेदारों पर बंधक बनाकर रखने और सामूहिक दुष्कर्म का मामला दर्ज करवाया है। डीएसपी मनीषा मीना के अनुसार पीड़िता ने दी रिपोर्ट में बताया कि उसकी शादी करीब 15 साल पहले हुई थी। उसका 12 साल का एक बेटा भी है। उसके पति की मौत करीब 10 साल पहले एक सड़क हादसे में हो गई थी। अगस्त 2023 में रिश्ते में जीजा लगने वाले शख्स ने उसे विश्वास में लिया और अपने साथ ले गया और 4 माह तक बंधक बनाकर आरोपी और उसके भाई ने सामूहिक दुष्कर्म किया। बाद में दोनों ने पीड़िता को जबरदस्ती गाड़ी में बिठाया और हरियाणा में उसकी बुआ के घर ले गए। वह दोनों ने पीड़िता को 14 लाख में बेच दिया। हरियाणा में पीड़िता का सौदा करने वाले लोगों ने भी उसे घर पर बंधक बनाकर रखा और उसके साथ दुष्कर्म किया। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
झालावाड़ की पिड़ावा थाना पुलिस ने डेढ़ साल पहले समूह की राशि वसूल कर गबन करने के फरार आरोपी को उसके गांव से गिरफ्तार किया है। आरोपी पिड़ावा थाने के टॉप टेन आरोपियों की सूची में भी शामिल है। सीआई बाबूलाल मीणा ने बताया कि 18 अप्रैल 2023 को फरियादी 26 वर्षीय कपिल पारीता निवासी सांगोद कोटा हाल शाखा प्रबंधक दिगंबर फाइनेंस पिड़ावा ने एक परिवाद एसपी झालावाड़ को पेश कर बताया कि हमारी कंपनी की एक शाखा जिले के पिड़ावा में है, जिस शाखा का प्रभारी प्रबंधक पिड़ावा शाखा में पदस्थापित कर्मचारी राकेश कुमार बुनकर निवासी बादू मोहल्ला जयपुर ऋण की किश्तों को वसूली का कार्य करता था। राकेश बुनकर ने मार्च 2021 से आज तक कई ग्राहकों से किश्तों की कुल रकम एक लाख साठ हजार सात सौ ग्यारह रुपये वसूल करके कंपनी के बैंक खाते में जमा नहीं करवाए। पुलिस ने आरोपी को उसके गांव से गिरफ्तार कर लिया है।